डियर पेरेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। आज के इस वीडियो में Sainik School-2025 का कंप्लीट Syllabus और Exam Pattern समझाने वाला हूं, जिसके आधार पर बच्चों का सैनिक स्कूल में admission होता है। साथ ही application form को लेकर बच्चों के मन में जो चिंता है कि application form कब आएंगे, हमारा exam कब होगा, इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। तो पूरा वीडियो आपको स्टार्टिंग से लास्ट तक देखना है। साथ ही आप किस प्रकार से Sainik School-2025 की बहुत ही बेहतरीन ढंग से तैयारी कर सकते हैं, इस वीडियो में बताऊंगा। तो ध्यान से देखना है सैनिक स्कूल के exam का पैटर्न। सैनिक स्कूल में आप प्रवेश चाहते हैं क्लास सिक्स में, तो आपको ये वाली जितनी सीढ़ियां हैं उसको पार करना पड़ेगा। इसके बाद आपका सैनिक स्कूल में सिलेक्शन होगा। तो देखते हैं कौन कौन सी सीढ़ियां हैं जिनको हमको क्रॉस करना होगा। पहले हम देखते हैं मैथ्स। ठीक है, हमारे कौन कौन सब्जेक्ट हैं जो हमारे सैनिक स्कूल के exam में पहुंच जाते हैं? मैथ्स, जीआई यानी जनरल इंटेलिजेंस, जनरल नॉलेज और लैंग्वेज। इन सीढ़ियों को पार कर कर हम कहां पहुंचते हैं? सैनिक स्कूल में। अब कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं? टोटल हमारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं 125 और टोटल मार्क्स होते हैं 300। मैथमेटिक्स के 50 क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं, गणित के 50 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 3 नंबर का, तो अब टोटल मार्क्स कितने हो गए? 150। उसी प्रकार जीआई बात करें, जनरल, जनरल इंटेलिजेंस की, तो यहाँ पे 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, each question 2 marks, total marks 50 हो गए। जीके का भी बिल्कुल उसी तरीके से है, है ना। लैंग्वेज, लैंग्वेज के अंतर्गत हिंदी, इंग्लिश, अलग-अलग लैंग्वेज को वहां पे ऑप्शन है, तो आप कर सकते हैं। हम हिंदी और इंग्लिश में आपकी तैयारी कराते हैं, तो हम उसकी बात कर रहे हैं कि आपके कितने क्वेश्चन आते हैं, 25। जो भी लैंग्वेज रहेगी आपकी वहां पे 25 क्वेश्चन आएंगे और एक क्वेश्चन 2 नंबर का, यानी टोटल नंबर हो गया 50। अब टोटल क्वेश्चन हो रहे हैं हमारे 125, टोटल मार्क्स है 300। इसी के आधार पर बच्चों का सिलेक्शन होगा। अलग-अलग कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन भी होता है, वहां पे रिजर्वेशन मिलता है, वो सब मैं अलग से एक वीडियो बनाकर बता दूंगा। टोटल समय मिलता है आपको 2.5 घंटे का। हमारे लिए सबसे जरूरी क्या है, इन 2.5 घंटे में हमको 125 क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। बच्चे बहुत अच्छे से, कुछ बच्चे होते हैं जो बहुत तेज होते हैं, सब कुछ जानते हैं, लेकिन टाइम मैनेज करना जरूरी है ना कि 125 क्वेश्चन हम 2.5 घंटे में कैसे सॉल्व करें। तो ये हम सिखाते हैं अपने कोर्स के माध्यम से, बच्चों को तैयार करते हैं, रेडी करते हैं, बच्चों का टेस्ट लेते हैं ताकि वो रेडी हो जाए कि 125 क्वेश्चन 2.5 घंटे में 2.5 आवर में कंप्लीट कर लें। इसमें निगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं होती, याद रखिए। ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं, एमसीक्यू क्वेश्चन होते हैं, 4 ऑप्शन रहेंगे, एक आपको सही लगाना है सॉल्व करके। लेकिन सॉल्व करने के लिए अच्छे से आपको आना भी चाहिए, तो पढ़ना जरूरी होता है ना। ऐसा नहीं कि ऐसे ही गए और आंख बंद करके तुक्का लगा दिए, तुक्के से काम नहीं चलता। ये हो गया exam का पैटर्न। ठीक है, application form के बारे में अगर जो पूछ रहे थे तो आपको मैं बता दूं, देखिए सितंबर लास्ट या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग, सितंबर लास्ट या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग में सैनिक स्कूल का आपका application form आ जाएगा।
Exam आपका जनवरी में होगा, exam आपका जनवरी में होगा, मिड जनवरी में आपका exam होगा, तो उसी हिसाब से आपको तैयारी करें। मान के चलिए भाई वे क्या हो गया, डिले हो गया, तो आपको तो फायदा ही होगा ना। तो आपको केवल अब जनवरी मान के ही आपको पढ़ाई करना है, कम समय समझना है कि हमारे पास कम समय है और तैयारी करते हुए आगे बढ़ते चलना है, है ना। तो exam और एप्लीकेशन का मैंने बता दिया। अब देखते हैं एक एक Syllabus कि मैथ्स हमको पढ़ना है, ठीक है, हमने बता दिया कि मैथ्स में पचास क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन तीन नंबर का। लेकिन मैथ्स का Syllabus क्या है, पढ़ना क्या है उसमें, जीआई यानी जनरल इंटेलिजेंस में क्या पढ़ना है, जनरल नॉलेज में क्या पढ़ना है, लैंग्वेज में क्या पढ़ना है, तो ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, ध्यान से देखिएगा। चलिए अब बात करें मैथ्स के Syllabus की, सभी नोट भी कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट जिसको लेना होगा स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। लेकिन Syllabus बिल्कुल बहुत ही अच्छे ढंग से तैयार किया गया है, जो Syllabus है ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो प्रोस्पेक्टस में वही है, है ना। चलिए देखिए स्टार्ट करते हैं। मैथ्स, नेचुरल नंबर्स, प्राकृतिक संख्याएं, एलसीएम एचसीएफ, यूनिटरी मेथड, उसी की यहाँ पे हिंदी है, इधर इंग्लिश है, नोट कर लीजिएगा हिंदी और इंग्लिश दोनों वाले बच्चे। फ्रैक्शंस हो गए, भिन्न हो गए, रेशियो प्रोपोर्शन, अनुपात समानुपात, प्रॉफिट लॉस, सिंप्लीफिकेशन, एवरेज, ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, इतना ही नहीं है और भी पढ़ना है हमको, परसेंटेज, एरिया पे मीटर हो गया, इसके बाद आपका simple interest, line and angles, complementary and supplementary angles हो गए, पूरक संपूरक कोण, इकाइयों का रूपांतरण, रोमन अंक, कोणों के प्रकार। देखिए इतने सारे चैप्टर हमको पढ़ना है। अब ऐसा तो नहीं कि आप एक महीने में पढ़ के खत्म कर दिया, आपको समय चाहिए ना अच्छे से पढ़ने के लिए। तो अब समय बचा नहीं, आप इतना याद रखिए छह महीने, मुश्किल से छह महीने हैं। जो भी अगर तैयारी करना चाहता है सीरियस बिल्कुल जुड़कर बहुत ही बेहतरीन ढंग से तैयारी कर सकते हैं। अब यहां देखिए और भी है टॉपिक, देखिए मैथ्स में सर्कल है, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्यूबॉइड है, प्राइम एंड कंपोजिट नंबर है, प्लेन फिगर्स हो गया, decimal number, speed and time, operation of numbers, temperature, arranging of fractions, ये सभी आपके चैप्टर्स में आएंगे मैथ्स के अंतर्गत। चलिए मैथ्स का Syllabus हमने देख लिया, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा पॉज करके या फिर नोट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में अगर आप तैयारी कर रहे होंगे, बिल्कुल ठीक है। इंटेलिजेंस में देखें तो पहले तो ये नॉन वर्बल रीजनिंग का पार्ट है। नॉन वर्बल रीजनिंग में देखिए ऑड मैन आउट आ जाएगा, similar figure, pattern, series, analogy, geometrical figure, mirror image, water image, paper cutting, space visualization, embedded figure और फिगर मैट्रिक्स। ये किसके पार्ट है? नॉन वर्बल रीजनिंग। ये भी आपके जीआई यानी जनरल इंटेलिजेंस में पूछे जाते हैं। अब देखिए वर्बल रीजनिंग या मैथमेटिकल रीजनिंग दोनों मिक्स है यहाँ पे। इसमें कौन कौन से पार्ट है, देखिए सीरीज पढ़ना है, इसमें क्या आएगा, लेटर सीरीज, नंबर सीरीज, सब कुछ पढ़ाएंगे आपको। डायरेक्शन टेस्ट है, है ना, डायरेक्शन टेस्ट, इसके बाद कोडिंग एंड डिकोडिंग है, अल्फाबेटिकल अरेंजमेंट है, लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड है, इसका मैथमेटिकल ऑपरेशंस है, रैंकिंग, ऑर्डर एंड सीक्वेंस पढ़ना है, ब्लड रिलेशन पढ़ना है, असर्शन एंड रीजन पढ़ना है, एनालॉजी टेस्ट पढ़ना है, word formation, clock, calendar, counting of figure, dice, logical puzzle, Venn diagram, syllogism, है ना। अब जब Syllabus देखेंगे तो आपको लगेगा केवल केवल दो लाइन का Syllabus लिख दिया गया है सैनिक स्कूल के अंदर, लेकिन क्वेश्चन तो आपसे पूछे जाते हैं ना, हमको पढ़ना सब कुछ है ये टॉपिक।
है ना। केवल वहां पे लिख दिया गया उतने से नहीं, आपको हर प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। हम पिछले सात साल से लगातार बच्चों को सैनिक स्कूल नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं, तो किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं बिल्कुल उसका हमें आइडिया है, किस हिसाब से बच्चों को पढ़ाना है, किस हिसाब से बच्चे सफलता हासिल करेंगे और सीखते हुए एग्जाम को क्रैक कर लेंगे, है ना। ये हो गया आपका जीआई का। अब जनरल नॉलेज यानी कि सामान्य ज्ञान का क्या Syllabus है, तो सामान्य ज्ञान का Syllabus यहाँ पे देखते हैं। सामान्य ज्ञान का Syllabus देखिए, different type of scientific device, विभिन्न प्रकार के वैज्ञानिक उपकरण, आइकन एंड सिंबल पढ़ना है आपको, उसकी हिंदी यहाँ पे लिखी हुई है। Major religion of India, art and culture, defence, sports and games, super senses, relationship between animal and human being, ये सब पढ़ना है हमको। ये पूरा टॉपिक हो गया किसके, जी, जी किसके, जीके के। अब देखिए यहाँ पे और भी है, Syllabus जीके कंप्लीट नहीं है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ इतना Syllabus है कंप्लीट करने में समय तो लगेगा, आपको पढ़ना भी पड़ेगा। ऐसा नहीं कि केवल हम देखेंगे लास्ट के दस दिन पढ़ लेंगे हो जाएगा, ऐसा नहीं बेटा, ठीक है। स्कूल की जो आप जैसे पढ़ाई कर रहे हैं क्लास फिफ्थ में है तो वो अलग है और इसकी तैयारी थोड़ी अलग होती है, इसमें आपको और ज्यादा मतलब एडवांस लेवल पे पढ़ना पड़ता है, है ना, ज्यादा चीजें सीखते हैं आप। अब देखते हैं taste and digestion, cooking and technique हो गया, प्रिजर्विंग टेक्निक हो गया, खाना पकाने और उसके संरक्षण के संवर्धन की तकनीक हो गई, germination of seed and dispersal हो गया, बीज फैलाव, वाटर हो गया, वाटर से रिलेटेड रोग पढ़ लेंगे, माइक्रोबियल डिसीज पढ़ लेंगे, concept of mountain terrain, historical movement, shape of earth and gravitation, है ना। और भी है देखिए इसमें नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेस हो गए, सो इसके बाद food culture habitat, young ones of different animal, function of body part of plant and animal, international organisation, Indian literacy culture and personalities and cultural award के बारे में पढ़ लेंगे, जितने भी अवार्ड्स होते हैं इंटरनेशनल और नेशनल अवार्ड्स भी पढ़ लेंगे यहाँ पे, है ना। नेचुरल क्लामिटीज पढ़ लेंगे, life of farmer, tribal communities and forest produce, इतने सारा अपना क्या है ये सैनिक स्कूल का Syllabus है, इतना पढ़ना है हमको। हमने मैथ्स का Syllabus देख लिया, जीआई का Syllabus देख लिया और जीके का भी Syllabus देख लिया, है ना। अब बारी है लैंग्वेज के अंतर्गत देखें, पहले इंग्लिश का Syllabus देख लेते हैं। तो इंग्लिश में देखिए कॉम्प्रिहेंशन पैसेज पढ़ना है, सभी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पूरा कंप्लीट Syllabus है, बहुत ही अच्छे ढंग से तैयार किया गया है ना, पूरा देख देख के देखिए कि पूरा लिखा हुआ है आपके लिए, पीपीटी तैयार की गई बहुत ही बेहतरीन ढंग से। अब यहाँ पे देखिए प्रीपोजिशन, आर्टिकल, वोकैबुलरी हो गया आपका, verb and verb and type हो गया उसका, confusing word, question tag, sentence, ठीक है, टेंस form हो गया, kind of kind of nouns, pronouns, ठीक है, correct spelling, order of word in sentence, sentence formation, antonym, synonyms, ये आपका Syllabus हो गया, एडजेक्टिव, इंटरजेक्शन, ये पूरा क्या हो गया, कंजक्शन तक आपका इसका इंग्लिश का Syllabus हो गया। अब ये इंग्लिश का Syllabus हो गया। इसके बाद देखते हैं अब हिंदी की बारी। अब हिंदी का Syllabus देखिए आप, है ना। अब हिंदी का Syllabus हम यहाँ पे देखते हैं। हिंदी के Syllabus में क्या है, यहाँ पे गद्यांश पढ़ना। गद्यांश यानी कंपन मतलब कि एक बड़ी सी कहानी होगी, उसके अंदर से क्वेश्चन आ जाएंगे, उसी से रिलेटेड आपके ग्रामर के भी क्वेश्चन है, लेकिन ग्रामर पढ़ना पड़ेगा, है ना, ग्रामर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। विशेषण की पहचान, संज्ञा पढ़ना है, मुहावरे पढ़ना है, श्रुति क्या है ये, श्रुति संभिन्ना भिन्नार्थक शब्द हो गए, अशुद्धि शोधन, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, संधि, समास, क्रिया, उपसर्ग, देख लीजिए पूरे टॉपिक्स एक ही पेज में यहाँ पे है। ये पूरा हिंदी का Syllabus है ना। लोकोक्ति, मुहावरे, सब कुछ, मतलब जितने भी ग्रामर होता है सबका बेसिक आप सीख जाएंगे। आप जब अभी क्लास फिफ्थ में होंगे, कोई फोर्थ में होगा जो तैयारी कर रहा है, कोई सिक्स में होगा सैनिक स्कूल की अगर बात करें तो, है ना, अब वो तैयारी कर रहे हैं तो जो ये सभी चीजें पढ़ लेंगे तो सेवंथ एट नाइन तक हमेशा जिंदगी भर काम आएंगी आपके। सब बेसिक कॉन्सेप्ट ही तो सबसे मेन है, सबसे मेन होता है बेसिक कॉन्सेप्ट। बेसिक कॉन्सेप्ट बन जाएगा, आप किसी की तैयारी के लिए बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे, एलिजिबल तो रहेंगे, अच्छे से आप नहीं कर पाएंगे। देखिए Syllabus हो गया। तो अगर आप Sainik School RMS या नवोदय विद्यालय की तैयारी करना चाहते हैं, द्रोण School के साथ जुड़कर लाइव बैच के माध्यम से या रिकॉर्डेड बैच के माध्यम से बहुत ही बेहतरीन ढंग से तैयारी कर सकते हैं। अब ज्यादा समय नहीं रह गया सैनिक स्कूल के exam को। हमने नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल में देश में नंबर वन result दिया था पिछली बार। इस बार भी आप सभी से उम्मीद है आप सभी बहुत ही बेहतरीन ढंग से तैयारी करेंगे और बहुत ही अच्छा result लेकर आएंगे। सैनिक स्कूल पहले बात करें नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए हमारा नवोदय लाइव बैच है। रिकॉर्डेड बैच के माध्यम से भी आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर सकते हैं। Sainik School 2025 की तैयारी के लिए हमारा सैनिक अल्फा बैच है, ये रिकॉर्डेड बैच है। आपको लाइव बैच के बारे में बताऊंगा जिसमें डेली क्लासेस होती है। ये हमारा रिकॉर्डेड बैच है, इससे भी आप तैयारी कर सकते हैं। हर वो चीज प्रोवाइड की जाएगी जो आपके exam को क्वालिफाई करने के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। रिकॉर्डेड लेक्चर होंगे, practice sheet, practice test, mock test, model paper, PYQ पर्याप्त होता है। इतनी चीजें अगर आप अच्छे से पढ़ रहे हैं तो बहुत ही अच्छे ढंग से आपका सिलेक्शन हो जाएगा, अच्छे नंबर आपके आ जाएंगे। साथ ही अगर आप तीनों Sainik School, Navodaya Vidyalaya, RMS तीनों की तैयारी करना चाहते हैं रिकॉर्डेड बैच से, तो हमारा अर्जुन बैच है, इसमें एनरोल करके आप तैयारी कर सकते हैं। Navodaya live batch Navodaya Vidyalaya की तैयारी के लिए, Tejas live batch Sainik School RMS और नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए हमारा live batch daily 5 PM to 7 PM, यहाँ पे दो घंटे की क्लास होती है। अगर कोई बच्चा क्लास नहीं कर पाया तो रिकॉर्डिंग देख सकता है। लाइव क्लास में ही बच्चों के डाउट रिजॉल्व कर दिए जाएंगे, बच्चे ऑडियो के माध्यम से और चैट के माध्यम से अपने डाउट पूछ सकते हैं। सबसे अच्छी सुविधा है, मतलब समझिए ऑनलाइन में ऑफलाइन जैसी सुविधा। बच्चे डेली एक रहेगा ना कि दो घंटे का टाइम है हमको उनको पढ़ना ही, जैसे स्कूल की टाइमिंग होती है उसी तरीके से, तो बच्चे सीखते चले जाते हैं, समझते चले जाते हैं और बच्चों का ऐसे ही करते करते धीरे धीरे सिलेक्शन हो जाता है। हर वो चीज प्रोवाइड की जाती है, प्रैक्टिस सीट, प्रैक्टिस टेस्ट, कोई भी चैप्टर कंप्लीट हुआ टेस्ट होगा आपका, उसकी प्रैक्टिस सीट भी दी जाएगी, जो पढ़ा है कि समझ आया नहीं, ठीक है, P Y Q, mock test, model paper, हर कुछ यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। तो बहुत ही बेहतरीन ढंग से तैयारी हो जाएगी। जल्दी से जल्दी इनरोल करके अपनी आप तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं।
अब एक सवाल आता है कैसे इनरोल करना है। प्ले स्टोर पे जाइए, द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल कीजिए, ठीक है, किसी भी नंबर से लॉगिन कीजिए, इतने सारे कोर्सेज दिखेंगे। जैसे मैं किसी एक कोर्स में क्लिक कर लूंगा, जैसे तेजस बैच में मैंने क्लिक किया, ठीक है, तो नीचे I am interested का ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक करूंगा तो जिस नंबर से लॉगिन किया उसके व्हाट्सएप पर एक मैसेज चला जाएगा, पेमेंट की लिंक आएगी या नॉर्मल मैसेज में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इनरोल कर सकते हैं। साथ में द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल को आप सभी सब्सक्राइब कर लीजिए। क्या है, जितने भी exam से रिलेटेड नोटिफिकेशन है, जानकारी है, ये exam पढ़ाई से रिलेटेड जितने भी वीडियो है, सब कुछ सबसे पहले अपलोड किए जाते हैं, बिल्कुल समय पे अपलोड किया जाता है ताकि आपको फायदा हो। साथ में नोटिफिकेशन वगैरह द्रोण स्कूल के टेलीग्राम चैनल पर यहीं पे सबसे पहले शेयर किया जाता है। ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। डायरेक्ट आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा या फिर आप टेलीग्राम पे जाके माई द्रोण स्कूल सर्च कीजिए तो आपको हमारा ये ऑफिशियल चैनल दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ इनरोल कर लीजिए। नोटिफिकेशन जो भी है, जैसे कि नवोदय विद्यालय का application form आया तो उसके नोटिफिकेशन से रिलेटेड वीडियो जो है अपलोड की गई वीडियो, तो वहां पे लिंक वगैरह शेयर की जाती है या फिर पीडीएफ वगैरह शेयर करना है तो वहां सबसे पहले शेयर किया जाता है। यहाँ जुड़कर आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। साथ ही अगर आपको बैच में इनरोल करने में कोई दिक्कत आ रही, कोई जानकारी चाहिए, ठीक है, तैयारी से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको मैंने कंप्लीट Syllabus और exam Pattern बताया सैनिक स्कूल क्लास सिक्स का। जो समझिए आपको तैयारी से पहले सबसे जरूरी चीज होता है जानना कि हमारा Syllabus क्या है, क्या पढ़ना है, क्या पढ़ने के बाद हमारा सिलेक्शन होगा। तो ये देखिए कंप्लीट Syllabus है। Syllabus इतना भी कम नहीं है कि आप तुरंत कर लें, इसीलिए आपको समय चाहिए। तो जितनी जल्दी से जल्दी तैयारी स्टार्ट करेंगे बच्चे के लिए उतना ही सही है। और जो पहले से तैयारी करें उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, उनको पता चल जाएगा कि हमारे पास छह महीने बचे हैं, स्पीड आप बढ़ा सकते हैं या नॉर्मल जिस गति से चल रहे हैं Syllabus कंप्लीट हो रहा है तो बहुत ही बेहतरीन ढंग से आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके सैनिक स्कूल की तैयारी से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दें, उससे रिलेटेड वीडियो जरूर हम लेकर आएंगे, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।